हेलो वेलकम दोस्तों। सो आज के वीडियोस में हम लोग कम्प्लीटली टेक महिंद्रा के बारे में बात करेंगे। सो स्टार्ट करने से पहले आपको एक मैं बता देना चाह रहा हूँ कि अभी एक टेक महिंद्रा से रिलेटेड वीडियो और आने वाली है, जिस वीडियोस में आपको पूरा एक्सप्लेन करूँगा कि आप टेक्निकल interview में कैसे प्रिपरेशन करेंगे। दूसरा वीडियो एक और आने वाला है, उस वीडियो में ये एक्सप्लेनेशन होगा कि आप टेक्निकल interview जो अपेयर करने जाओगे, ये interview जो ऑनलाइन अपेयर करने जाओगे तो ऑनलाइन interview में आपको सारे टिप्स एंड ट्रिक्स उस वीडियोज़ में रहेंगे कि आपको कैसे अपेयर होना है, किस तरह के क्वेश्चंस का उनको जवाब देना है, वो किस तरह के क्वेश्चंस पूछते हैं, उस क्वेश्चंस का अगर आपको कुछ भी, बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आप जानते हो बट उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते, बट या फिर उसका क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको नहीं पता होता interview को बताने के लिए, तो इन तरह के क्वेश्चंस को आप कैसे डील करोगे interview के टाइम में, आप किस तरह से इन सारे सॉल्यूशंस का आप फिगर आउट करोगे, तो उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियोस बनेगा। तो सारे वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हो। सो, इसके लिए आपको ये सारे वीडियोस का आपको डिटेल्स मिलता रहे, उसके लिए आप प्लीज़ इस वीडियोस को लाइक कर दीजिए और channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। channel को सब्सक्राइब करने के बाद आप सेलेक्ट ऑल कर लीजिएगा बेल आइकन पे प्रेस करने के बाद, ताकि मैं जब भी कोई वीडियोस बनाऊंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। सो, आपको स्क्रीन पे अभी दिख रहा होगा तीन क्वेश्चन है मेजर, चार क्वेश्चन है। आप पहला क्वेश्चन देखोगे जो बहुत सारे स्टूडेंट है जो अभी टेक महिंद्रा के V four assessment, V four assessment मतलब कि टेक महिंद्रा का ये सेकेंड राउंड का Assessment है। पहला राउंड का एमसीक्यू Assessment आप लोग कंप्लीट कर चुके हो, तभी आपको सेकंड राउंड का Assessment में आप अपेयर हुआ हो। सेकंड राउंड के Assessment में दो Assessment थे, आपको पता होगा। पहला Psychometric Assessment था जिसका live Psychometric Assessment मैंने वीडियोस बना रखे हैं, वीडियोस दिया हुआ, आप वहां जाके देख सकते हो कि live साइको Psychometric Assessment में किस तरह के क्वेश्चंस थे, कैसे उसको सॉल्व किया गया, सारा आपको इस यूट्यूब channel पे ही मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में आप वो देख सकते हो। दूसरा क्या पार्ट था सेकेंड Assessment का, दूसरा पार्ट था v4 assessment। इस v4 assessment में भी दो पार्ट थे। पहला पार्ट आपका एमसीक्यूज़ था जो कि टेक्निकल एमसीक्यूज़ थे, आपको ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड, नेटवर्किंग से रिलेटेड या फिर उप्स कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, यानी बेसिक कंप्यूटर के रिलेटेड थे, कंप्यूटर और प्रोग्रामिंग के क्वेश्चंस थे। ये फर्स्ट, ये पहला हो गया सेक्शन। दूसरा सेक्शन था आपका कोडिंग। अगर कोडिंग सेक्शंस की बात करें तो मैं पहले ही आपको वीडियोस में मैंने बताया था कि टेक महिंद्रा का जो ये कोडिंग सेक्शंस था बहुत ही ज़्यादा, अगर आप बेसिक्स भी प्रोग्रामिंग आपकी अच्छी होगी और आपने पढ़ रखा होगा तो आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने में 10 से 15 मिनट मुश्किल मुश्किल से मुश्किल आपको लगा होगा। इतना ईजी क्वेश्चंस था। आप भी अगर आप बनाए होंगे, मैंने वीडियोस भी बना रखे हैं, आप देखे ही होंगे क्वेश्चंस। सो, ये सारे क्वेश्चंस का पैटर्न मैंने बताया था v4 assessment से रिलेटेड की कोडिंग का जो इनका पैटर्न है, दो तीन मेजर पार्ट पे इन्होंने कोडिंग के कोडिंग के क्वेश्चंस ये पूछते हैं। पहला या तो आपका कोडिंग क्वेश्चन स्ट्रिंग के क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, दूसरा या फिर एरे के क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, या फिर तीसरा आपका लूप बेस्ड होगा। लूप बेस्ड मतलब कि कम्प्लीटली लॉजिक, कि एक नंबर दिया हुआ है, सपोज यूज़र एक एन एन इनपुट किया कोई भी नंबर, आपको क्या करना है, सपोज यूज़र फाइव इनपुट किया है तो fifth prime number figure out करना है। इस तरह के क्वेश्चंस रहे हैं टेक महिंद्रा के Assessment में। सो, अब ये सब सारे Assessment आप क्लियर करके अब नेक्स्ट आप आ, आए हो यहाँ पे। अब बहुत सारे स्टूडेंट की ये क्वेरी है कि अब क्या next, V four assessment complete हो गया, अब क्या करना है। सो, दोस्तों आप एज ए फ्रेशर्स हो, आपको भी इन्फॉर्मेशन होगा, जब लास्ट ईयर या इसी ईयर फर्स्ट फर्स्ट हाफ में जब एस टेक महिंद्रा Assessment ले रही थी और टेक महिंद्रा रिक्रूटमेंट कर रही थी तो वो एलिवेट नाम से ट्रेनी को हायर कर रही थी, ना कि एम्प्लॉय को या फिर ना ही सॉफ्टवेयर इंजीनियर को। उस समय क्या हुआ था कि उस समय भी बहुत सारे क्वेश्चंस थे कि क्या Assessment के बाद interview होगा टेक महिंद्रा की तरफ से कि नहीं होगा। सो दोस्तों क्या हुआ था, और दूसरी बात क्या था उसमें ये कि Assessment जब हो जाएगा, आप सपोज सेलेक्ट भी हो गए, देन उसके बाद में interview है कि नहीं है, तो उसमें क्या था कि फर्स्ट आप Assessment दे लेते हो, Assessment देने के बाद आप क्लियर हो जाते हो, आप डायरेक्ट सेलेक्ट हो जाते हो। सेलेक्ट होने के बाद आपकी ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग के बाद आपका interview होता है उस ट्रेनिंग के बेस में, और वो interview जब आप क्लियर कर लेते थे तब आज टेक्निकल आप टेक महिंद्रा में एज ए एम्प्लॉय कंसिडर हो गए। एक सिनेरियो ये था लास्ट हायरिंग में। दूसरा सिनेरियो ये था कि बहुत सारे स्टूडेंट को directly interview directly assessment clear हुआ, उसके बाद ईमेल आया कि आप सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करो, उसके बाद डायरेक्टली उसका एज ए सॉफ्टवेयर डेवलपर वहाँ हो गया without any without any interview. So इस बार जब ये हायर करने वाली है तो ये आपको हायर करने वाली है सॉफ्टवेयर इंजीनियर के लिए। सो, दोस्तों इसमें आपकी ट्रेनिंग होगी ही होगी, बट आपको इसके हायरिंग के लिए आप फर्स्ट राउंड फर्स्ट Assessment दे चुके हैं टेक्निक एम सी क्यूज़, दूसरा Assessment आपके टेक्निकल दे चुके हो जिसमें आपके कोडिंग्स और एम सी क्यूज़ थे बेसिक प्रोग्रामिंग्स के। अब तीसरा राउंड आपका interview होने वाला है दोस्तों। सो इस interview के लिए आपको प्रिपरेशन करना है। सो आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया कि आपको अब नेक्स्ट v4 assessment के बाद क्या करना है। तो दोस्तों v4 assessment के बाद आपको interview की प्रिपरेशन करनी है। ये interview की प्रिपरेशन ही अब मेन होगी आपकी, यहाँ पे ही आपका फाइनल होगा कि आप टेक महिंद्रा में इन कर रहे हो या फिर यहाँ पे ही सही आप आउट हो जा रहे हो। सो, पहला ये हो गया। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे कंफ्यूज हो रहे हैं या फिर बहुत सारे लोगों से सुने हैं, वो जो भी सुने हो, तो क्या है कि will Tech Mahindra take interview. तो दूसरा ये तो क्लियर ही हो गया कि जी हाँ, इस बार टेक महिंद्रा interview लेने वाली है। दूसरा क्वेश्चन स्टूडेंट लोग क्या पूछ रहे हैं कि should I prepare for interview. Of course आपको interview के लिए प्रिपेयर करना चाहिए। क्यों interview के लिए प्रिपेयर करना चाहिए? तो आपके पास दो मेजर पॉइंट है। पहला पॉइंट interview के लिए प्रिपेयर करने का, आप एज ए फ्रेशर्स, ये फर्स्ट कंपनी या फिर ये टेक महिंद्रा लास्ट कंपनी नहीं है कि इसमें नहीं हुआ तो फिर आप बैठ गए, आपको कुछ नहीं करना है। नहीं, अगर टेक महिंद्रा में नहीं होता है तो फिर आपको अदर कंपनीज है, Accenture है, Wipro, आप अलग अलग कंपनीज में आप ट्राई करोगे, अलग अलग कंपनीज में दोगे। आप जब अभी interview की प्रिपरेशन करोगे तो ये interview की प्रिपरेशन आपको सारी कंपनीज़ में यूज़ होने वाली है, सारी कंपनीज़ में आपको इसकी मदद मिलेगी। तो आपको ये सोच के कि टेक महिंद्रा interview ना लेगी, आप interview की तैयारी नहीं करोगे, ये बिल्कुल ही आपके लिए गलत होगा। सो, मैं कह रहा हूँ, मेरा suggestion as a Fox-Tech Academy की तरफ से कि आप टेक महिंद्रा के interview के लिए प्रिपरेशन करें। प्रिपरेशन से रिलेटेड मैं भी नेक्स्ट वीडियोस बना दूंगा, उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके वो वीडियोस भी देख सकते हैं और अपने आप को प्रिपेयर कर सकते हैं। दो वीडियोस आने वाली हैं, एक वीडियोस की टेक महिंद्रा जो interview जो होगा, interview में किस टाइप के क्वेश्चंस या किस किस टॉपिक से रिलेटेड आपको प्रिपरेशन करना है।
दूसरा वीडियोज़ आएगा कि आप जब interview में अपेयर होगे तो आपका बॉडी लैंग्वेज क्या होगा, आप किस तरह से उनके जवाब का उनके क्वेश्चंस का जवाब देंगे, आपको किस तरह से नॉर्मल जैसे अभी टी शर्ट में पहने हुआ वैसे ही बैठ के interview में अपेयर हो जाना, या फिर फॉर्मल एज ए कॉलेज स्टूडेंट की तरह जैसे आप कॉलेज में प्लेसमेंट में बैठते हो उस तरह बैठना है, उन सारे क्वेश्चन से रिलेटेड में आपको उस वीडियोज़ में आपको जवाब मिलेगा। सो, दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन से बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप प्लीज़ इस वीडियोज़ को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम कोशिश करेंगे आपकी उस क्वेरीज को सॉल्व करने का। सो लास्ट क्वेश्चन है, अगर आप देखोगे I have not done well in assessment will I qualify. So दोस्तों आपको लग रहा है कि आप क्वालिफाई नहीं करोगे या फिर आपको लग रहा है कि आपका Assessment अच्छा नहीं गया है, तो आप अभी से ये परेशान हो के आगे स्टॉप मत हो जाइए। नेक्स्ट स्टेप, आपने Assessment दे दिया है, आप यहाँ तक आए हो, इसका मतलब आपके अंदर कुछ ना कुछ है तो ही आप यहाँ तक भी पहुँचे हो। आप फर्स्ट सेकेंड राउंड का भी Assessment में आप प्रिपेयर हो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो फर्स्ट राउंड का Assessment देने के बाद उनको सेकेंड राउंड के Assessment का ईमेल नहीं आया, तो कहीं ना कहीं आप उनसे बेहतर हो, आप हो एक पोजीशन पे कि आप सेकेंड राउंड के Assessment के लिए भी आप क्वालिफाई किए हो। सो आपको यहाँ पे ही नहीं रुकना है, निराश नहीं होना है। आपको करना क्या है, बस आपको नेक्स्ट राउंड के Assessment की प्रिपरेशन करनी है। नेक्स्ट राउंड का Assessment मतलब कि आपको interview के लिए प्रिपरेशन करनी है। और ये बिल्कुल ना सोचे कि ये interview की प्रिपरेशन ना करेंगे तो क्या हो जाएगा। दोस्तों आपको करना है, क्योंकि इस कंपनी में नहीं तो आगे की कंपनी में आपको interview की, की प्रिपरेशन आपको हेल्प होगी ही। और interview की प्रिपरेशन के लिए जो वीडियोज़ आएगी तो उसमें मैं, मैं सारे टॉपिक्स एक तरफ से बता जाऊँगा। मेजरली मैं फोकस कर रहा हूँ सिक्स पॉइंट में, उस वीडियोज़ में मैं सिक्स टोटल सिक्स पॉइंट पर डिस्कस करूँगा, जो सिक्स पॉइंट आपको interview क्लियर करने में मदद करेगी। तो आपको उस सिक्स पॉइंट पे फोकस करना है। सो दोस्तों आप इस वीडियोज़ को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, all the best.